आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is the false statement about the terror of Bengal. Terror of Bengal के लिए हमें गलत स्टेटमेंट बतानी है। Terror of Bengal जो है वो कहा जाता है किसको? वाटर हाइसिंथ को। ओके, वाटर हाइसिंथ को हम क्या बोलते हैं? Terror of Bengal. अब यहाँ पर देखा जाए तो वाटर हाइसिंथ जो है इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है इकॉर्निया क्रैसिपेस। अब यहाँ पर देखा जाए तो ये एक कैसा प्लांट है? अक्वाटिक प्लांट होता है, पानी में जाए, पानी में पाए जाने वाले ये प्लांट्स होते हैं। अब यहाँ पर देखा जाए तो ये कैसे वाटर में मिलते हैं? तो ये मिलते हैं स्टैंडिंग वाटर में, यानी जिस पानी में बहाव नहीं होता है उस वाटर में क्या करते हैं, ये पाए जाते हैं। अब ये जो वाटर हाइसिंथ होते हैं ये ऑल्सो हम इनको कह सकते हैं क्या? ब्लू डेविल। ओके, इनको नाम दिया जाता है ब्लू डेविल। अब यहाँ पर देखा जाए तो ये फ्लावरिंग प्लांट होते हैं और इनमें जो इनके जो प्लांट्स होते हैं ये बहुत ही फास्ट रेट से क्या कर जाते हैं, पूरे पॉन्ड में या फिर कह दें कि पूरे वाटर बॉडी में क्या हो जाते हैं, बहुत जल्दी ही स्प्रेड हो जाते हैं। ओके, बहुत जल्दी ही स्प्रेड हो जाते हैं और ये क्या कर देते हैं, वाटर की सतह पर क्या होते हैं, बहुत तेज़ी से फैल जाते हैं, जिसकी वजह से ये ऑक्सीजन को, सनलाइट को, इन सारी चीज़ों को क्या कर देते हैं, ट्रैप कर देते हैं, जिससे कि क्या होता है, वाटर में जितने भी जीव पाए जाते हैं उनकी क्या होने लगती है, डेथ होने लगती है। तो इसे ही Terror of Bengal कहा गया है वाटर हाइसिंथ को। अब यहाँ पे हमें बताना है इसके लिए क्या सही नहीं है। तो कह रहा है it has been a native of India since hundred of years. तो ये बिल्कुल ही गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि जो वाटर हाइसिंथ है ये कहाँ का नेटिव है, तो ये नेटिव है अमेज़न का। ओके, तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये नेटिव होता है कहाँ का, अमेज़न बेसिन का। अमेज़न का ये नेटिव है, ना कि इंडिया का। तो ये एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। कह रहा है it is commonly called water hyacinth and have mauve flower. अब यहाँ पर देखा जाए तो ये जो मूव फ्लावर्स हैं इसका क्या मतलब है, तो इनमें जो फ्लावर के कलर होते हैं वो पेल पर्पल कलर के होते हैं। ओके, तो ये किस कलर के होंगे, पेल पर्पल कलर के फ्लावर्स होते हैं इनके, तो ये बिल्कुल सही है। ओके, थर्ड है it's scientific name of Eichhornia crassipes, तो ये भी बिल्कुल सही है। फोर्थ है it causes disturbance in ecosystem dynamics of water body in short span of time, तो ये बिल्कुल सही है, जैसा कि हमने बताया कि ये बहुत ही कम समय में वाटर बॉडी पे बहुत ही जल्दी ही स्प्रेड हो जाते हैं, जिसकी वजह से उस पानी के अंदर जितने भी जलीय जीव पाए जाते हैं उनमें डिस्टर्बेंस होता है। तो यहाँ पर सबसे गलत स्टेटमेंट कौन सा है, दैट इज ऑप्शन वन। तो इस क्वेश्चन के लिए option one is the right answer, बाकी के ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।